रेस में जो घोड़ा होता है उसको जब उसका मालिक बैठा होता है और उसको खुम मारता है तो उसको घोड़े को ये लगता है कि ये मेरा मालिक हमको मार रहा है हमको दरब दे रहा है तो वो क्या होता है और तेज भागता है वो उसको मारता चला जाता है पर घोड़े को ये ही नहीं होता है कि उसका मालिक उसको इसलिए मार रहा है कि वो उसको जिताना चाहता है तो इसी तरीके से हम लोगों का जो मालिक है उपर वाला है अगर हमें किसी तरीके की परिशानी किसी तरीके के कठिनाईयां जीवन में आ रही हूं तो यह समझ लेना आप हमारा जो भगवान है हमारा जो गार्ड है हमारे जो अल्ला है वो उपर वाला हमको जीताना चाहता है आप देखिए कभी कोई पत्थर इसके कब तक तक नहीं पूजा जाएगा जब तक उसके छैनी हतोरी से उसके अगर आपके जीवन में परिशानियां दिक्कते और लोग आपके उपर हसे यह सब आपके जीवन में नहीं होगा तो आप कभी सक्सेज नहीं हो पाएंगी तो अगर आपके जीवन में परिशानियां आ रही हैं दिक्कते आ रही हैं तो यह समझे उपर वाला आपको जितान पाचाता